कुछ एडजस्टमेंट करने जा रहे हैं हम। मान लेते हैं दो कंपनी, एक एक्स लिमिटेड, ध्यान से सुनना, कोई कॉम्प्लिकेशन नहीं है, अगर सही से समझो तो बोलोगे ये तो नॉर्मल बात ही है। अब ऐसा हुआ, दोनों एस्पेक्ट लेके चलते हैं हम। एक्स लिमिटेड जो है दैट इज बायर और वाई लिमिटेड कौन है, सेलर। और इस बायर कंपनी को हम ट्रांसफरी कंपनी कहेंगे, मैं लिख देता हूं, और इसको कहते हैं ट्रांसफरर कंपनी, और ये होता है हमारा ट्रांसफरी, ठीक है। डबल ई जब कभी भी लॉ में ज़्यादा से ज़्यादा सेंटेंस मैक्सिमम में, मैंने पहले ही बताया, जिसके आगे डबल ई लगता है वो लेने वाला होता है, जैसे पेई, ट्रांसफरी, डोनी, और जिसके आगे ई आर लगता है वो देने वाला होता है, जैसे डोनर या फिर आपका पेयर, तो वो देने वाला होता है, ठीक है ना। तो एक्स लिमिटेड बायर है और वाई लिमिटेड सेलर है। हुआ ये कि एक्स लिमिटेड जो बायर था, इसने एक्स लिमिटेड जो बायर था ना, इसने सामान बेचा था, और मैं कुछ इसका पहले से एक स्मॉल डिटेल दे देता हूं आपको। इसके पास पहले से ही पहले से stock है, मान लेते हैं दस हजार का, ठीक है। और इसने क्या करा, इसने इसको सामान बेचा, इसने सामान बेचा मान लेते हैं दस हजार रुपए का। इसके अंदर इंक्लूड प्रॉफिट है, इंक्लूड प्रॉफिट है। किसने सामान बेचा सर? एक्स लिमिटेड ने सोल्ड किया।
अब इंक्लूड प्रॉफिट का मतलब बताओ, प्रॉफिट किसने रखा होगा इस पे? एक्स का ही प्रॉफिट होगा, क्योंकि एक्स बेच रहा है तो उसका प्रॉफिट होगा। प्रॉफिट जो रखा ना उसने, वो रखा कितने परसेंट? प्रॉफिट जो था, अरे प्रॉफिट जो था मान लेते हैं 25%, या अभी पहले सिंपल देख लेते हैं, दो चार एग्जांपल लेंगे आराम से करेंगे। 20% ऑन सेल्स। अब कोई बच्चा पहले तो मुझे ये बताए कि इसने जो दस हज़ार का सामान बेचा है उसके ऊपर प्रॉफिट इसका बीस परसेंट है, तो ये कितना प्रॉफिट इसके अंदर लेके चल रहा होगा? कौन बताएगा मुझे प्रॉफिट अमाउंट? तो ये कितना कमाएगा इसको बेचेगा तो? तो इसका मतलब सर वेरी सिंपल, ये जो है यहाँ से अर्न कर रहा होगा, यानी प्रॉफिट कमा रहा होगा दो हज़ार। सर कैसे पता चला ये? भैया दस हज़ार पे सीधा बीस परसेंट निकाल दिया, और ये जो stock था दस हज़ार का वो सीधा जाके जैसे इसने खरीदा प्लस और stock आ गया कितने का, और इसका stock बन गया एक दस का, समझे? और इसकी भी अपनी एक बैलेंस शीट है सर, इसकी भी अपनी एक बैलेंस शीट है जहां इसके पास पहले से ही stock है, मान लेते हैं एक लाख पचास हजार। बेचने के बाद, बेचने के बाद हुआ ये कि इन दोनों कंपनी ने सर, इन दोनों कंपनी ने मतलब किन दोनों कंपनी ने, एक्स और वाई ने डिसाइड कर लिया, और अब वाई लिमिटेड को ये खरीदने जा रहा है। कौन? एक्स लिमिटेड, पहले ही बता दिया बायर है। तो अब इस कंपनी को इसने खरीद लिया, तो इसके जितने भी एसेट्स होंगे, जितने भी एसेट होंगे वो सारे एसेट्स किसके कहलाएंगे? अब एक्स के बन जाएंगे। जितने भी इसके एसेट्स होंगे सारे इसके बनेंगे, ठीक है। अब क्या इसका stock जो है वो भी इसका बनेगा? बिल्कुल बनेगा इसका। तो जब ये इसका stock उठा के लेके जाएगा, जब ये यहां से ये जो stock है इसका, अगर ये stock पूरा उठा के पूरा stock उठा के जब ये अपने बैलेंस शीट के अंदर लिखेगा, ध्यान देना, जब ये अपने बैलेंस शीट में लिखेगा, ये बैलेंस शीट पता है किसका है, ये एक्स लिमिटेड का है। तो आप समझोगे को इस stock के अंदर एक काम ऐसा है और इस stock में एक पॉइंट आपको ऐसा नजर आ रहा होगा जो खुद को ही बेचा हुआ सामान नजर आएगा आपको, लग रहा है कोई ऐसा? तो आप इस दस हजार को फोकस करके देखिए, ये दस हजार का इसने इसको बेचा था, लेकिन अल्टीमेटली घूम फिर के किसके पास आ गया, इसी के पास आ गया। तो ये वाला जो stock है ये वो stock होगा जो एक तरीके से अल्टीमेटली ऐसा फील हो रहा है कि इसने इसको भेजा वापस मेरे पास ही आ गया, इसी में ही आ गया। तो इसका मतलब इस stock के अंदर हमें इस वाले से ऐतराज नहीं है, ये तो पहले ही था, हमें इस वाले एक लाख से भी ऐतराज नहीं है, इसने कहीं और से खरीदा होगा। हमें प्रॉब्लम है दस हजार, और दस हजार में से भी मुझे दस हजार से प्रॉब्लम नहीं है, जितना प्रॉफिट मार्जिन मैंने इसको रखा था, अगर मैं यहां से वो प्रॉफिट मार्जिन हटा दूं तो फिर ये सही हो जाएगा, है कि नहीं? क्योंकि मैं अपने stock में तो अपना stock प्राइस तो रखूंगा ही, और इसका अगर मैं बताऊं कि ये जो सामान जो इसने इसको बेचा था ना, तो अल्टीमेटली आठ हजार का इसका सामान था जो कि इसने इसको कितने में बेच दिया था। सर ये कैसे पता चला? आपने ही बोला था मुझे कि सर इसने प्रॉफिट कितना कमाया था, दो हजार आठ का सामान दस का बेचा था। जब आठ हजार का सामान इसने दस हजार का बेचा तो ऐसे सिचुएशन में इसको अगर इसको रेक्टिफाई करना है, तो अगर इसे रेक्टिफाई करना है तो इसके पास तीन तीन stock है, ये भी है, तो इसे दस हजार यहां नहीं दिखाना चाहिए साहब, इसे यहां पे दस हजार नहीं दिखाना चाहिए, इसको कितना दिखाना चाहिए इस stock को, आठ हजार। अब इसके बैलेंस शीट में कोई गड़बड़ी नहीं है, पहले समझिए। लेकिन सामने वाले पार्टी तो ये थोड़ी बोलेगा कि भाई तेरे से ही खरीदा था तो प्रॉफिट घटा ले, वो तो बोलेगा भैया मैंने पैसे तो दिए ही थे तेरे को, तो मैं तो दस पे वैल्यूएशन कर रहा हूं। बोलेगा ठीक है तेरे stock को मैं दस पे तो खरीदूंगा ही, क्योंकि कंपनी जब खरीदेंगे तो ये मैटर नहीं करता कि क्या है, लेकिन कहीं ना कहीं ये फील कर रहा है कि मैं दो हजार इसको एक्स्ट्रा दे रहा हूं। तो ऐसे सिचुएशन में जब इसको दो हजार एक्स्ट्रा दे रहा है तो ये एक जर्नल एंट्री करेगा। क्या जर्नल एंट्री करेगा साहब? ये करेगा कि मैंने इसका stock महंगा खरीद रखा है, इसने अपना stock को क्या करा, कम कर दिया, डाउन कर दिया, तो stock कम करेगा तो टू stock अकाउंट हो जाएगा, टू stock अकाउंट हो जाएगा दो हजार से, लेकिन एक्स्ट्रा पैसा देना पड़ा, दैट इज क्या हो जाएगा, गुडविल अकाउंट। जब भी पैसा किसी को एक्स्ट्रा देते हैं ना, तो वहां पे हमारा इंटेंशन यही होता है कि भाई साहब वो क्या रहा होगा, गुडविल। देखिए समझ में आई बात आपको, पूरी कहानी समझ में आ रही है? तो इस टॉपिक को बोलते हैं unrealised stock. अब यहां मुद्दे की बात है, unrealised stock में समस्या कब आ जाता है। मैंने वैसे हालांकि मैं कई बार इस बातों को बता चुका हूं कि ये 20% ऑन सेल है, ऐसा भी पॉसिबल होता कि ये 20% ऑन कॉस्ट कह देता, ठीक है ना। तो यहां पे सिचुएशन में चार ही सिचुएशन बन सकते हैं। अगर 20% ऑन सेल कहता, अगर मान लो सपोज मैं आपसे पूछना चाहता हूं कि अगर ये कहता 20% ऑन कॉस्ट या 25% ऑन कॉस्ट, 25% ऑन कॉस्ट, तो ये तो है, ये आप बताइए, आपको तो गिवन ये वाला प्राइस है ना, तो ये तो सेलिंग प्राइस है, और ये बोल रहा है 20% किस, 25% किस पे, कॉस्ट पे। तो ऐसे सिचुएशन में हम लेट कर लेते हैं और उसको हम बड़े सादा आराम से सॉल्व कर सकते हैं। सेल्स जो होता है ना, वो क्या होता है हमारा कॉस्ट प्लस में प्रॉफिट, और इसको अगर मुद्दे को देखें तो सेल्स हमें पता है, कॉस्ट नहीं पता, और इसी के ऊपर प्रॉफिट है तो कॉस्ट एक्स बाई फोर हो जाएगा। इसको जब आप सॉल्व करेंगे तो एक्स का वैल्यू जो है आ जाएगा, ठीक है ना। यानी आपका कॉस्ट पे दे रखा है तो क्या करना है, सेल्स पे क्या दे रखा है। आपका सेमेस्टर वन में भी था ये पॉइंट, फाइनल अकाउंट में आपने पढ़ा होगा जहां कराया था। और कुछ एक स्पेसिफाई परसेंटेज होता है जो कि हर बार एग्जामिनर पूछता है, जैसे कि 25%, 20%, और ब्रांच अकाउंट में तो बड़ा सारा था इसमें पॉइंट। ब्रांच अकाउंट अगर आपने करा है सेमेस्टर वन में तो ब्रांच अकाउंट के अंदर यही पॉइंट ही था कि वो उसको भेज रहा है। एनीवेज वो वहां की बात थी, ये यहाँ की बात है। तो अगर आपको पहले मेरा मुद्दे की बात है कि इस तरीके के सिचुएशन को कैसे हैंडल किया जाए, तो इस जर्नल एंट्री से किया जा सकता है। इसका उल्टा भी हो सकता है। उल्टा क्या हो सकता है, क्या पता इसने इसको बेचा हो, पॉसिबिलिटी है, ठीक है ना। पहले यहां तक समझ में आ गया ये, दूसरे वाला करके मैं उलझाना नहीं चाहता, जो जो समझ में आता जा रहा है ना तो मेरे लिए वही कामयाबी है कि इस चैप्टर को समझ में आ रहा है और फटाफट कर देंगे। बच्चे ने बता दिया सर 125% इक्वल टू 10,000, बिल्कुल ठीक जवाब है, ऐसे भी किया जा सकता है। एक्स बाई फोर क्यों, एक्स बाई फोर पच्चीस परसेंट अगर एक्स का निकालेंगे तो एक्स बाई फोर बन जाता है, और दो हज़ार, दो हज़ार, दो हज़ार, ठीक है ठीक है ठीक है, यहां तक समझ में आ गया। तो ये क्या था हमारा अनरियलाइज प्रॉफिट।
एक और एडजस्टमेंट, इसका हम दूसरा एस्पेक्ट भी करेंगे, common debt. Sir common debt क्या होता है? एक्स, ये मैं एडजस्टमेंट समझा रहा हूं एक तरीके से, एक्स लिमिटेड और एक मान लीजिए है वाई लिमिटेड, दो कंपनी है। सर जब दो कंपनी है, एक एक्स लिमिटेड एक वाई लिमिटेड, हुआ ये कि कुछ सामान कई बार ऐसा होता है कि हमारा सेम सेलर भी होता है और सेम बायर, मतलब एक ही पर्सन है ना, वो दो भूमिका निभाता है। अगर एक ही पर्सन की बात करें तो वो दो रोल प्ले करता है। ये लीजिए, अब इसने क्या करा है, दो रोल कैसे प्ले करता है, मान लेते हैं ये दो रोल प्ले करवा देते हैं। चलिए मैं एग्जाम्पल लेता हूं, जैसे मान लो हम सेम पर्सन को बेचते भी हैं और सेम पर्सन से हम खरीदते भी हैं। सर मतलब उसी को बेच के उसी से खरीदना, हम सारा गुड्स नहीं लेकिन फिर भी गुड्स हम ऐसा करते हैं कि उसी व्यक्ति को हम बेच रहे हैं और उसी व्यक्ति को हम क्या खरीद कर रहे हैं, खरीद रहे हैं। सपोज करते हैं एक स्टील बनाने की कंपनी है, मैं एग्जाम्पल ले रहा हूं, स्टील बनाने की कंपनी है, और मान लेते हैं एक एग्जाम्पल हम टाटा मोटर है। टाटा मोटर का कोई कामकाज किसी को बता सकता है क्या, कोई आइडिया है? टाटा मोटर का काम क्या है? गाड़ी बनाना, ट्रक बनाना, यही काम है इसका। और स्टील बनाने की कंपनी का काम क्या है बताओ? स्टील बनाने का कंपनी स्टील बनाना। जो टाटा मोटर ये जो कि कार बना रहा है, इस कार के अंदर स्टील यूज होगा या नहीं होगा? होगा। तो इसने क्या करा, इस कंपनी से स्टील खरीद लिया, मान लेते हैं खरीद लिया पांच लाख रुपए का, समझ रहे हो?
तो ये जो टाटा मोटर है, टाटा मोटर क्या कहेगा? टाटा मोटर कहेगा कि मेरा क्रेडिटर है, उधार खरीदा है, क्रेडिटर है कितने का? पाँच लाख रुपए का। और पेमेंट किसको करना है? मान लेते हैं इसका नाम ही रख देते हैं स्टील लिमिटेड, ठीक है। पेमेंट किसको करना है? स्टील लिमिटेड। यहाँ तक समझ में आ रहा है कहानी आपको? अब मान लेते हैं स्टील लिमिटेड, ऐसा तो नहीं है कि ये पैदल चलेगा, इसको भी कार की जरूरत पड़ेगी कभी ना कभी, इसको कार की रिक्वायरमेंट है। इसने सोचा यार कार की जरूरत है, और इसने सोचा एक काम करते हैं कि एक छोटी सी कार देख लेते हैं, नैनो कार देख लेते हैं। बोला ज्यादा बड़ी कार का क्या करना, अकेले आना है अकेले जाना है, तो एक नैनो कार ले लिया जाए। अब नैनो कार इस ये किससे खरीदेगा? टाटा ही बनाती है नैनो, और कोई कंपनी तो बना नहीं रही। तो इसने क्या करा, इस कंपनी से कार खरीद लिया नैनो, that is इसकी कॉस्ट एक लाख रुपए। इसकी कॉस्ट क्या है? एक लाख रुपए। नाउ अब ये स्टील लिमिटेड क्या बोलेगा? स्टील लिमिटेड कहेगा कि मेरा क्रेडिटर है, मुझे पैसे देने हैं एक लाख रुपए, समझ रहे हो? यानी इसको इससे पैसे लेने हैं, सॉरी पैसे देने हैं, और इसको इसको पैसे देने हैं। यानी मैं अभी क्रेडिटर क्रेडिटर के पॉइंट से लेके चल रहा हूं। अब अगर आप डेटर वाले पॉइंट से लेके चलेंगे तो सेम कहानी होगा। इसको इससे पैसे लेने हैं तो इसके लिए डेटर कितना होगा? पांच लाख। और इसको भी इससे पैसे लेने हैं तो इसके लिए डेटर कितना होगा? एक लाख। चाहे डेटर हो चाहे क्रेडिटर हो, ऐसा पॉसिबिलिटी बना जा सकता है। जब ऐसा पॉसिबिलिटी हो जाता है तो इसके अंदर हमें एक कॉमन अमाउंट निकालना पड़ता है कि कॉमन अमाउंट आपस में क्या ट्रेवल हो रहा है यहाँ पे। तो कॉमन अमाउंट हमेशा जो दोनों में से कम होता है वही यहाँ पे सेटलमेंट होने के लिए तैयार रहता है। तो हमारे पास दो अमाउंट है, पांच लाख और एक लाख, तो इसमें से लोअर अमाउंट क्या है हमारा? एक लाख, तो यही दोनों सेटल होगा। अब सिंपल सी बात है, टाटा क्या करेगा, पैसे लेके जाएगा, बोलेगा ले भाई पांच लाख, और ये पैसे अपने पास लेके आएगा, बोलेगा ले भाई एक लाख। इसके पास पांच लाख पहुंच गए, इसके पास एक लाख पहुंच गए। या फिर टाटा ऐसा भी कर सकता है, देख भाई मैं तुझे चार लाख रुपए दे रहा हूं और जो तुझे एक लाख रुपए मुझे देने थे और मुझे जो एक लाख रुपए बचे हुए देने हैं वो आपस में क्या हो गए, बराबर हो गए, तो इसको common debt की कैटेगरी में रखेंगे।
समझ में आई बात आपको? तो सेम अगर इस कंपनी के अंदर मैं बोलूं कि इसने इस कंपनी को सोल्ड किया है, सोल्ड किया है, या परचेज से ले लेते हैं, परचेज से एग्जांपल स्टार्ट किया, परचेज और सोल्ड दोनों कर लेंगे। पहले हम परचेज की बात कर लेते हैं। इसने परचेज किया, एरो देखिए इसने किससे खरीदा, इससे खरीदा, कितने का खरीदा साहब, पचास हजार का। सर इसने भी इससे खरीदा है, सर इसने भी इससे खरीदा है, परचेज किया इसने बीस हजार का। तो जब ये कंपनी बायर बनेगी और ये कंपनी सेलर बनेगी तो ऐसे सिचुएशन में होगा क्या, ऐसे सिचुएशन में इसके सारे एसेट्स मेरे, इसके सारे लाइबिलिटी भी मेरे। तो जब ये बैलेंस शीट बनाएगा अपना, जब ये अपना बैलेंस शीट बना रहा होगा तो ये अपने बैलेंस शीट में ट्रांजैक्शन शो कर रहा होगा। सेम ऐसे जब ये अपना बैलेंस शीट बना रहा होगा तो ये भी ट्रांजैक्शन शो कर रहा होगा। ये अपने बैलेंस शीट में लिख रहा होगा कि मेरा क्रेडिटर है पचास हजार का, और यही लिख रहा होगा कि मेरा डेटर है बीस हजार का। ऐसे ही कर रहा होगा ना, क्योंकि भाई इसने सामान खरीदा है तो इसने सामान बेचा भी है। अब बताओ इसने कितना सामान बेचा है, इसने सोल्ड कितना किया है, इसने सोल्ड किया है। भाई जब ये बीस से बीस खरीद रहा है तो ये बेच भी तो रहा है, क्योंकि इसने इसको उधार माल बेचा हुआ है, इसने खरीदा हुआ है तो डेटर में शो करेगा। और इसने कितना बेचा है, इसने कितना बेचा है साहब, इसने बेचा है पचास हजार का। ये अपने बैलेंस शीट में शो करेगा कि मुझे भाई उसको देना है, मेरे लिए क्रेडिटर है, क्रेडिटर कितने का है, दस बीस हजार, और मुझे पैसे लेने हैं, मेरा डेटर कितने का है। कुछ ये कहानी बन रही होगी, ठीक है। अब सपोज करो पहले से इसके पास क्रेडिटर है, ये तो इन दोनों की ट्रांजैक्शन है, क्या इसका पहले कोई क्रेडिटर नहीं होगा ना, पांच लाख है, और इसके पास भी पहले से क्रेडिटर है और मान लेते हैं दो लाख है। अब जब मैं ये कंपनी खरीदूंगा तो इसका जो भी क्रेडिटर है, इसका जो भी क्रेडिटर है, ये क्रेडिटर किसके हो जाएंगे, बायर के बुक्स में आ जाएंगे लाइबिलिटी साइड में। तो जब ये क्रेडिटर होगा तो इसके अंदर ये क्या पाया, पाएगा कि यार ये बीस हजार तो मुझे ही देने हैं, बीस हजार तो मुझे ही देने हैं और मुझे ही देने हैं, यही होगा ना कि ये बीस हजार मुझे इसको देने और किसको देने, जब खरीदने के बाद अब मुझे तो ये फायदा तो हुआ नहीं कोई कि मैं बोलूं कि मुझे ही पेमेंट करना है। तो यहां पे क्या करना पड़ेगा इसको, ये बीस हजार रुपए की एंट्री क्या करनी पड़ेगी, कैंसिल। और सेम अगर डेटर को इसके एक्वायर करेगा तो डेटर में भी यही कहानी आएगा। तो जब कॉमन डेटर या कॉमन क्रेडिटर होता है ना, वैसे कॉमन डेट होता है, तो डेट के केस के अंदर हमारा क्रेडिटर और डेटर दोनों रिड्यूस हो जाता है। कैसे रिड्यूस होगा दोनों? अब मैं इसके डेटर को भी इसके अंदर ऐड, देखो यहां पे मैंने क्या कर रखा है कि बीस हजार रुपये मुझे देने हैं और यहां कह रहा हूं कि बीस हजार मुझे उससे लेने हैं, तो ये कैंसिल आउट हो गया, कैंसिल आउट हो गया ये। अब ये बीस हजार रुपये मुझे लेना था तो मेरा डेटर घट जाएगा खुद का कंपनी का, और क्रेडिटर भी घट जाएगा क्योंकि ये क्रेडिटर अब मेरे ही है तो मेरे क्रेडिटर भी घट जाएगा। तो जनरल एंट्री क्या होना चाहिए, मेरा डेटर भी घट रहा है साहब, मेरा क्रेडिटर भी घट रहा है, तो क्या होना चाहिए, क्रेडिटर टू, समझ रहे हो, यही होगा। अब दूसरा एस्पेक्ट देखते हैं। अब जब हमने इसका सारा लाइबिलिटी लिया तो इसका एसेट्स भी ले लेंगे हम, समझ रहे हो। अब मैं इसके एसेट्स को भी नहीं छोड़ूंगा, मैं इसके एसेट्स को भी ले लूंगा और मैंने ये एसेट्स ले लिया। अब मैं बोल रहा हूं ये मेरा एसेट्स है, लेकिन आप ध्यान से देखो ये मेरा एसेट्स तो है, लेकिन भाई साहब इस एसेट्स का पैसा लेने चलते हैं। अगर ये मेरा एसेट्स है तो मेरे पास पैसा भी आना चाहिए। अब ये कंपनी इस पैसे को लेने के लिए किसके पास जाएगी, खुद के पास ही आ जाएगी। इसका मतलब ये भी मामला थोड़ा सा खराब हो गया, कॉमन डेट वाली बात हो गई यहां पे भी कि भैया ये पचास हजार का पैसा इसको तो कभी मिलेगा नहीं, इसको खत्म करो, और जो मेरे पास लाइबिलिटी में शो हो रहा है इसको भी खत्म करो, है कि नहीं। तो यहां पे भी क्या होगा, डेटर हमारा क्या हो जाएगा, क्रेडिट और क्रेडिटर, चाहे आपका डेटर हो चाहे बीपी हो, इसी हिसाब से होगा, चाहे बी आर बीपी का सेटलमेंट हो, बात तो एक ही है, डेटर और बी आर बीपी थोड़ा सा फर्क होता है बस, ठीक है। तो इस टॉपिक को क्या बोलेंगे, कॉमन डेट। कॉमन डेट के केस में हमेशा क्या होगा, हमारा जो अमाउंट लोअर होगा वो सेटलमेंट में हो जाएगा और हमारा क्रेडिटर डेबिट हो जाएगा और डेटर क्या हो जाएगा, हमेशा कम हो जाएगा। तो ये है हमारा किसकी एंट्री, कॉमन डेट का।
जब हम उसके एसेट्स को एक्वायर करेंगे ना, तो ऐसा नहीं है कि इस एसेट्स को लेंगे नहीं, बोलेंगे लेंगे एसेट्स को, उसके बाद एक जनरल एंट्री करके उसको हम क्या करेंगे, उसको रेक्टिफाई कर देंगे, ठीक है ना। क्योंकि मैंने इसके एसेट्स को तो ले लिया, लेकिन बाद में एक जनरल एंट्री करके वो एसेट्स अब मेरा बन चुका है, तो मैं अपने एसेट्स को क्या कर दूंगा, रिड्यूस कर दूंगा। समझ में आई बात आपको? तो ये था हमारा क्या, common debt.